पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखे वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले नहीं थे दुश्मन जैनिकों ने गिर्टे पत्थरों की आज लेकर वाजी यूनिट पर धवा भोल दिया स्कॉर्ट थ्री का भार के शेयत्रों घुसपाटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ लेफटनेंट सिंग्की पिट्रूल 3 तीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और थे अंधेरा चा गया छे गंटे बाद जब लेफटनेंट सिंग्की आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बौचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे बारतीय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाहिचारे और भारत के लिए फौजी कर दो कर दो कर दो किया है